हेलो स्टूडेंट्स, कल हमने अमीनो एसिड्स का क्लासिफिकेशन और उनको नॉमेनक्लेचर कैसे करते हैं ये हमने पढ़ा था। क्या होते हैं अमीनो एसिड्स, उनको हमने दो प्रकार से क्लासिफाई किया था। आज हम पढ़ेंगे असेंशियल अमीनो एसिड्स, आवश्यक अमीनो एसिड। जैसे कल भी मैंने बताया था, ऐसे अमीनो एसिड्स जो कि अपनी बॉडी के लिए आ, सबसे ज़्यादा रिक्वायर्ड होते हैं और हमारी शरीर जो है अक्सर अमीनो एसिड्स का सिंथेसिस अपनी बॉडी में ही कर लेती है। जो हम खाते हैं उनके उसको लेकर हमारी बॉडी अधिकांश अमीनो एसिड्स का सिंथेसाइज कर लेते हैं, परंतु कई उच्च प्राणी जो है प्रोटीन सिंथेसिस में उपयुक्त होने वाले सभी अमीनो एसिड का संश्लेषण करने में या सिंथेसाइज करने में असमर्थ होते हैं, जैसे कि ह्यूमन बीइंग। लगभग सारे प्रोटीन्स में जितने अमीनो एसिड चाहिए वो सारी हमारी बॉडी सिंथेसाइज नहीं कर सकती है, इसलिए ऐसे अमीनो एसिड को हमें इनटेक करना पड़ता है भोजन के द्वारा, खाने के द्वारा, किसी भी तरीके से हमें डेली उनको लेना आवश्यक होता है। इन अमीनो एसिड का न तो मानव के शरीर में सिंथेसाइज होता है और ना ही ये पर्याप्त मात्रा में बनाए जाते हैं, इसलिए हम अपने डेली डाइट में इन अमीनो एसिड को लेना बहुत ज़्यादा आवश्यकता है और इनकी उपस्थिति बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और मैंने पहले ही बताया था इन टेन अमीनो एसिड्स को, जो कि जिन्हें हम असेंशियल अमीनो एसिड कहते हैं, वो हमारे शरीर के लिए अत्यावश्यक होते हैं। इतने असेंशियल होते हैं, इतने असेंशियल होते हैं, मैंने पहले ही बताया, अगर किसी एक की भी कमी होती है तो मृत्यु भी हो जाती है और कई बार बहुत सी डिजीज़ पैदा हो जाती है और हमें पता भी नहीं चलता कि हमारी कमी क्या है और बॉडी में इतने जो प्रॉब्लम आ रही है वो किसके कारण होती है, जिस जिसके कारण हमें हमें बहुत सी कठिनाई का सामना करना पड़ता है, बहुत सी फिजिकल जो है डिस्कम्फर्ट स्टार्ट हो जाते हैं। तो इसलिए इनको हम असेंशियल अमीनो एसिड्स कहते हैं और इनमें से किसी एक की शरीर की कमी के कारण मनुष्य बीमार भी रहता है और मृत्यु हो सकती है। अतः हम इन प्रोटीन का सेवन करना चाहिए जिसमें ये अमीनो एसिड्स हमारे प्रचुर मात्रा में हों। कौन से? दस। कुछ प्रोटीन्स जैसे केसीन, और मैंने हमेशा क्लास में, जब भी मैं क्लास में पढ़ाती तो मैं हमेशा सबसे पहले यही पूछती थी कि बच्चों कौन कौन बच्चा दूध पीता है, और मैं ये बार बार कहती हूँ कि एक ग्लास दूध पहले समय में भी, भी अभी भी कहते हैं कि पेरेंट्स चाहते हैं कि बच्चे दूध पिएं, और क्योंकि केसीन जो मिल्क प्रोटीन है उसमें ये सारे दस के दस असेंशियल अमीनो एसिड मिलते हैं जो हमारे डेली रिक्वायरमेंट को पूरा करते हैं। इनको याद करने के लिए दस अमीनो एसिड के लिए हमारे पास एक छोटा सा फॉर्मूला है, या कहना चाहिए एक एब्रीवेटेड फॉर्म है, इसको बोलते हैं TV mill path. T V mill, M I double L path, P A T H. इसको कैसे बोल देते हैं? टीवी मिल पाथ। क्या है टीवी? टी है ट्रिप्टोफैन, वी है वेलिन, एम है मिथियोनिन, आई है आइसोल्यूसिन, एल है ल्यूसिन, एल है लाइसिन, पी है फिनाइल एलेनिन, ए है आर्जिनिन, टी है थ्रियोनिन और एच है हिस्टिडीन। तो इनको याद करने का सबसे अच्छा तरीका है, एक दोबारा पढ़ लो, पर याद कैसे करोगे? टीवी मिल पाथ से, यानी टोटल ये 10 अमीनो एसिड्स हैं जिनकी उपस्थिति हमारी बॉडी के लिए अत्यावश्यक है और इसीलिए इनको हम असेंशियल अमीनो एसिड्स, और अक्सर एग्जामिनेशन में ये शॉर्ट नोट के रूप में पूछ लिया जाता है और इनका नाम थोड़ा सा आपको याद रखना पड़ेगा। आप पढ़ते पढ़ते या tryptophan, valine, methionine, isoleucine, leucine, lysine, phenylalanine, arginine, threonine and histidine. तो ये हैं हमारे असेंशियल अमीनो एसिड्स। आज हम पढ़ने जा रहे हैं अमीनो एसिड्स बनाने की विधियाँ, ये किस प्रकार से बनाए जाते हैं। हालांकि विधियाँ बहुत सारी हैं, एग्जामिनेशन में बाय नेम पूछते हैं, इसलिए इंपॉर्टेंट है, इसलिए मैं बार बार कह रही हूँ कि इनको आप बाय नेम याद करना। एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से अमीनो एसिड्स की जो क्या ये चैप्टर है प्रोटीन अमीनो एसिड का, अक्सर विधियाँ पूछी जाती हैं पेपर के अंदर, इसलिए इनको देखना। तो पहला प्रिपरेशन है, इजी प्रिपरेशन है, वो है कोई भी halo acids, alpha halo acid, मतलब अल्फा पोजीशन पे कोई हेलोजन लगा हो, ऐसे एसिड पर अगर अमोनिया की क्लोरो कंपाउंड भी हो सकते हैं या ब्रोमो कंपाउंड, उस पर अमोनिया की अभिक्रिया कराएं तो बहुत सिंपल सी अभिक्रिया है, तो अल्फा अमीनो एसिड प्राप्त होते हैं। देखो अल्फा क्लोरो एसिटिक एसिड है, अमोनिया की अभिक्रिया कराएं, एन एच टू लग गया, N H four C L निकल गया। तो बहुत सिंपल सी रिएक्शन है। अगर सपोज ये है, इस पर अमोनिया की अभिक्रिया की तो एक अमोनिया से एक तो एच सी एल निकल, N H four C L निकल गया और एन एच टू इस पर आकर जुड़ गया, टोटल रिएक्शन हो गई। तो बहुत सिंपल सी रिएक्शन फर्स्ट है अल्फा हैलोजिनेटेड अम्लों के एमिनेशन सर पर या amination of alpha alpha halogenated acid. Second है very important Gabriel phthalimide synthesis. Gabriel phthalimide synthesis क्या होती है? थैलिक एसिड हम सबको पता है क्या होता है थैलिक एसिड। बेंजीन दो C O H, C O H and C O H alpha position पर लगे हो तो उसको बोलते हैं थैलिक एसिड। थैलिक एसिड का थैलीमाइड बनाते हैं हम, पोटेशियम थैलीमाइड बनाते हैं और पोटेशियम थैलीमाइड की अभिक्रिया अल्फा हेलो एसिड के साथ करते हैं। जो ऊपर एसिड दिखाया मैंने अभी, उसी ऐसे ही एसिड के साथ अगर हम अभिक्रिया करते हैं तो देखो कैसे होती है। Potassium salt of phthalimide इसकी अभिक्रिया किसी भी अल्फा हेलो एसिड के साथ करते हैं तो KCl निकल जाता है और ये अभिक्रिया हमारी संपन्न हो जाती है। जैसा हमें अमीनो एसिड चाहिए हमें वैसी की वैसी अभिक्रिया करनानी पड़ेगी, ऐसा हेलो एसिड हमें लेना पड़ेगा। आर की जगह एच भी ले सकते हैं, आर की जगह हम कोई सा भी अल्काइल ग्रुप लगा सकते हैं। अब जैसे बन गया एच निकल गया, इस वक्त हम इसका क्या करते हैं, जल अपघटन करते हैं। तो देखो बच्चों, मैंने आपको जल अपघटन करने का तरीका बता दिया। एच इधर जुड़ा, ओ एच उधर जुड़ा, एच इधर जुड़ा, ओ एच उधर जुड़ गया, तो हमें थैलिक एसिड मिल गया और साथ में क्या मिल गया, N H two C H R C O H. तो ये है हमारा गैब्रियल थैलेमाइड सिंथेसिस। इसका ये नाम से एग्जामिनेशन में पूछा जाता है। नेक्स्ट प्रिपरेशन है स्ट्रैकर सिंथेसिस। याद रखो कौन सी सिंथेसिस, स्ट्रैकर सिंथेसिस। इस विधि में हम एल्डिहाइड या कीटोन की अभिक्रिया सबसे पहले अमोनियम क्लोराइड तथा सोडियम साइनाइड के मिश्रण के साथ करते हैं। किसके साथ अभिक्रिया करते हैं? एल्डिहाइड की अभिक्रिया अमोनियम क्लोराइड तथा सोडियम साइन, पोटेशियम या सोडियम साइनाइड के मिश्रण के साथ करते हैं और इस अभिक्रिया से बने हुए उत्पाद जल अपघटन पर अमीनो एसिड देते हैं। इस अभिक्रिया का प्रारंभ एल्डिहाइड पर नाभिक स्नेही योग से होता है। देखो अमोनियम क्लोराइड ले लिया, KCN ले लिया, KCl निकल क्या बना, देखो अमोनिया बना, HCN बना और KCl निकल गया। क्या बना, NH4 में से NH ammonia बना, HCN बना और KCl बना। इस अमोनिया जो बना है अब वो एल्डिहाइड या कीटोन पर अभिक्रिया करेगा, सिंपल सी बात है। और अमोनिया का एक HO पर जुड़ जाएगा तो ये जुड़ जाएगा OH और जुड़ गया NH2। इसमें से जल का अणु विलोपित हो जाता है। किसका अणु? जल का अणु। और OH NH2 से एक H लेके निकल जाएगा वाटर मॉलिक्यूल बना के, और क्या बन जाएगा, R C double bond N H और H। इस पर हम अब जो HCN बना था उसका साइनाइड, HCN जो है वो H और CN के रूप में विलोपित डिसोसिएट होता है। इसका साइनाइड ग्रुप जो है वो अभिक्रिया करेगा कार्बन पे और क्या बन जाएगा, जब साइनाइड डबल बॉन्ड हट जाएगा तो CN जुड़ जाएगा कार्बन पे, नाइट्रोजन पे आ जाएगा नेगेटिव चार्ज। अब जो बचा हुआ H है HCN का वो NH2 पे अटैक कर लेता है क्योंकि वो पॉजिटिव चार्ज है, उसको नेगेटिव स्पीशीज चाहिए। तो अब क्या बन गया, R C C N N H two N H. और हमें पता है साइनाइड का जब भी जल अपघटन करेंगे तो हमें अम्ल मिलेगा, जल अपघटन कर दिया हमें मिल गया अम्ल। तो इस तरीके से ये रिएक्शन है स्ट्रैकर सिंथेसिस, जिसमें हम एल्डिहाइड या कीटोन की अभिक्रिया ammonium chloride in presence of sodium cyanide या पोटेशियम साइनाइड के साथ करते हैं। नेक्स्ट है malonic ester synthesis, very important. ये पहली वाली जो रिएक्शन है इसी का थोड़ा सा विस्तार है, मतलब थोड़ा सा इसको एलेबोरेट कर दिया है। इसमें हम मेलोनिक एस्टर लेते हैं और उससे अल्फा हेलोजनेटेड एसिड बनाते हैं, इससे एसिड बनते हैं जो अमीनेशन पे अल्फा अमीनो एसिड देते हैं। क्या है रिएक्शन देखो, सबसे पहले मेलोनिक एस्टर लेते हैं। मेलोनिक एस्टर है C H two, reactive methylene group वाला सी एच टू है ये, इस पर C O H, C O O C two H five और C O C two H five लगा है। इसका मिथाइल अगर हमने पिछली क्लास में पढ़ा हो तो रिएक्टिव मिथाइलिन ग्रुप की इंपॉर्टेंस क्या है, ये जो सी एच टू है मेलोनिक एसिड का, इस पर हम किसी भी तरीके से आर या एल्काइल ग्रुप लगा सकते हैं आसानी से। सोडियम मिथॉक्साइड की अभिक्रिया करेंगे, फिर एल्काइल हैलाइड की अभिक्रिया करेंगे तो यहाँ आर आ जाता है, एल्काइल मेलोनिक एस्टर मिल जाता है। इस पर के ओ एच और एच सी एल की अभिक्रिया कराने पर हम देखते हैं ये जो समूह है एल्काइल मेलोनिक एस्टर जो है वो जल अपघटित हो जाता है और दो सी ओ एच समूह आ जाते हैं। इस पर बी आर की अभिक्रिया करते हैं तो रिएक्टिव मिथाइल का एच जो है वो ब्रो, ब्रोमीन के साथ एच बी आर बन के निकल जाता है और बी आर समूह कार्बन पर जुड़ जाता है। इसको अगर हम हीट करते हैं, इस कंपाउंड को जब हम सी हीट करते हैं, एक सी ओ एच का सी ओ टू निकल जाता है और क्या जुड़ जाता है, R C H B R और सी ओ एच। अब आप देखो अमीनो एसिड का सी ओ एच तो हमें मिल गया, पर हमको एन एच टू भी चाहिए, तो इसका रिएक्शन हम वही करेंगे, अमोनिया के साथ करेंगे। यहाँ क्या होता है, एच बी आर निकल जाता है और अल्फा अमीनो एसिड हमें प्राप्त हो जाता है। तो इस तरीके से ये चार विधियाँ मैंने आज की आ, क्लास में तुम्हें बताई। अल्फा हेलो एसिड्स के अमीनेशन से, दूसरा गैब्रियल सैलामाइड सिंथेसिस, तीसरा स्ट्रैकर सिंथेसिस और चौथा मेलोनिक एस्टर सिंथेसिस। बाकी प्रोसेस सिंथेसिस हम नेक्स्ट क्लास में पढ़ेंगे। Thank you.